कि असलाम अलेकुम दोस्तों मैं अन्जो माराई माई फातिमा टिटोरियल में आप सभी का विल्कम तो देखिए आज मैं इस पर गेट का पट्टी बताऊंगी कि यह गेट का पट्टी किस तरह से बनाया गया है कून और मोती से और बनाने के बाद यह गेट परदा भी हम बनाए है तो चलिए हम इसे शुरू करते हैं बनाना तो चलिए हम इस परट्टी को बताते हैं किस तरह से यह बनाया गया है उसे पहले दोस्तों आप मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकिशन आपको सबसे पहले देखने के लिए मिलें तो देखिए यह पट्टी इतना है इतना चोड़ा पट्टी है तो इस पट्टी के लिए हम किस तरह से बनाएंगे मोति डालके उससे पहले देखिए पहले इस पूल में हमने मोति पीरो लिया है और आब हम से बुनेंगे तो चलिए देखते हैं किस तरह से बुनेंगे सबसे पहले हम इसमें पंद्रा चैन लेंगे और तीन चैन एश्टा लेंगे तो यह देखिए पहले हम इस तरह से नोट लगा लेते हैं उसके बाद एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, 11, 12, 13, 14, 15 पंद्रा चैन इस पट्टी के लिए है यह जो पट्टी है इतना इतना पट्टी के लिए 15 चैन और तीन चैन एश्टा लेंगे एक, दो, तीन और इसमें देखिए इस तरह से यहां पर हमें पांच बार डबल क्रोशिया बनाना आए इस तरह से तो देखिए एक बन गया यह दूसरा और फिर यह तीन और यह यह पर चार और और भी यह पांच देखेंगें, पांच बार डबल कुरोशिया बना चुके हैं, अब इसमें हम पांच चैन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, और ये पांच, पांच चैन लेने के बार, हम यहाँ पे दो मोती डालना है, तो एक एक करके मोती डालेंगे, थोड़ा दिक्कत आती है, लेकिन डालते डालते आपको अंदाजा हो जाएगा, इस तरह से, देखेंगे, आराम से आजाएगा, और फिर ये वाला भी इस तीन पास कर देंगे, देखेंगे, ये दो मोती आपका, देखेंगे, पांच चैन लिये थे, तो मेरा दो चैन खूल गया है, तीन चैन और ले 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 हैं, पिर यहां जो हम 5 डबल कुरुशय बनाए हैं, फिर यहां पे हमें 5 डबल कुरुशय बनाना है, देखेंगे, एक, दो, प्यूंड तो, धिन, और जियर, पांच देखिए 15 चैन लिए थे तो पांच इधर पांच इधर और पांच इसके बीच गए तो आपका पंदर चैन पूरा हो गया है थोड़ा मोटी आपको इधर बढ़ाना होगा फिर इस तरह से पल्टेंग गई से तीन चैन लेंगे यहां पर और दिखिए इसी के अंदर पांच बार डबल कुरूश या बनाना है आ कि यहां पर एक और बनेगा अ मुथ है अरी तरह पीर जो पांच चैन लेंगे तो फीर यहां पर हमें पांच चैन नहीं लेना है तो चैन लेए फिर इसमें इसके बीच में हमें इस तरह से देना है दिए एक और ये दू कि तीन चैन ले लिजिए ताकि खूलेगा तो आपको फिर बढ़ाना पड़ेगा यह देखिए इसके बीच में इस मूती को इधर कर दीजिए और इस मूती को इधर करके इसके बीच में आपे सिंगल कुरुशिया दो बार बना देना है देखिए उसके बाद फिर तीन चैन लेंगे यहां पर चैन दो ही लगेगा आपका लेकिन तीन चैन हमेज़ ड़ा लेते हैं कि इसमें डालते वक्त कभी कभार खूल जाता है लेकिन आपका अगर नहीं खूले तो बहुत अच्छा है कि यह देखिए कि इस तरह से आपका यह बनेगा उसके बाद हम देखिए इसी तरह से बनाएं अभी हम कोई मोती नहीं डालेंगे एक बार बात देखर बनाएंगे तो देखिए यहां पर हमने तीन चैन ले लिया यहां पर और जिस तरह से यहां पर पांच डबल कुरुश्या बनाए गया है उसी तरह से बनाना है देखिए दू हो गया तीन और यह चार उसके पाद यह पांच अब हम पांच चैन लेंगे एक दू तीन चार पांच पांच चैन लेने के बाद यह दू मोती हम इसमें डालेंगे एक एक करके डालेंगे कि देखिए इस बार चैन खूला नहीं है पांच का पांच चैन है और इसमें हम इस तरह से पांच बार टबल कुरुश्या बना लेंगे और इसी तरह से पूरे पट्टी में हम पूरा रिपीट करेंगे इसे और यह गेट पट्टी इसी तरह से बनेगा दिखिए फिर गुमाएंगे और तीन चैन लेकर इसमें पांच बार डबल कुरुश्या बनाएंगे पांच बनाएंगे देखिए फिर तीन चैन लेंगे और इसमें एक मोटी पहले डालेंगे और फिर यहां पर सिंगल कुरुश्या बना देना है दो बार देखिएंगे और तीन चैन लेकर और जाएंगे एक मोती डालेंगे तो इस तरह से आपका गेट का पट्टी बन के रेटी हो जाएगा बार बार यही रिपीट करना है यही डिजैन बनेगा और आपका गेट का पट्टी बन जाएगा तब तक आप गेट का पट्टी बनाई है तो देखिए हम फिर गेट परदा भी अपलोड कर देंगे बनाते हुए और आप तो गेट परदा देखिए देख लिए हैं फिर देखिए उसका यह लड़ी जो है यह लड़ी भी हम दूसरे वीडियों बता दूंगे देखिए देखिए इस तरह से आपका गेट पट्टी बनके आएगा देखिए जिस तरह से यह उसी तरह से बनाए गया है आप एक बाट ट्राई किजिए बनाने का तरीका आपको अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और साथ साथ बेल इनको भी प्रेस कर दे थाकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटोफिकेशन आपको सबसे पहले देखने के लिए मिले तब तक के लिए थैंक्स पर आचेंग